राधे राधे। तो आज है शनिवार और हम आ चुके हैं हमारे खेत पर। हमारे खेत पर हम पहले आए थे तब हमारी सरसों कितनी छोटी थी और अब आप देख सकते हैं कितनी बड़ी हो गई है, उसमें फूल आ गए हैं। बिल्कुल पीला पीला लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है ना। और आसपास का मौसम देखिए बहुत ही ठंडा और बादलों से भरा हुआ है, आसपास धुंध छाई हुई है। पहले हम आए थे तब हमने चने की भाजी बनाई थी और आज हम आपके लिए धनिए की chatni की recipe लाए हैं। तो उसके लिए हम आपको बिल्कुल खेत से धनिया तोड़ने से लेकर सब्ज़ी बनाने तक का बताएँगे। तो हम इस सरसों के रास्ते में से निकल कर हमारे खेत में जाएँगे। तो ये देखिए, अब ये हमारी हाइट से भी बड़ी हो चुकी है और ये चने जिनमें से हम बाजी तोड़ कर ले गए थे उनमें फूल आ चुके हैं। एकदम पिंक पिंक कलर के छोटे छोटे फूल आपको दिख रहे होंगे। और हमारा खेत देखिए कितना अच्छा लग रहा है। भले ही इतनी सर्दी है फिर भी खेत पर बहुत अच्छा लग रहा है। उतनी सर्दी नहीं लग रही जितनी घर पर लगती है। तो अभी हम आपको हमारा खेत दिखाते हुए चलेंगे। ये हमने गाय भैंसों के लिए लहसुन बोया हुआ है और ये इधर हमने लगाया हुआ है लहसुन। एक दिन आपको लहसुन की भी सब्ज़ी बनाकर और chatni बनाकर दिखाएँगे। और ये देखिए गेहूँ, ये हमारे गेहूँ हैं जो काफ़ी बड़े हो चुके हैं पहले से। ये इतना चेंज सब दस दिन के अंदर हुआ है। आप हमारी पहली वाली वीडियो देख सकते हैं चने भाजी की, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अभी हम सीधे चल कर जाते हैं और बात ही अलग होती है। ये हमारा आम है और इधर अभी हम हमारे कुएँ पर चलते हैं, आपको हमारा कुआँ बताते हैं। पिछली वीडियो में हम बताना भूल गए थे। तो ये हमारा कुआँ है, इसमें से हम इस खेत में पानी फेरते हैं। देख सकते हो कितना गहरा है, ज़्यादा नहीं है पर है तो सही। ये बीर का पेड़ है, इधर तरह तरह के पेड़ मिलेंगे आपको। ये पूरा व्यू है यहाँ का। और अभी हम आ चुके हैं हमारे धनिया वाले खेत में। तो अभी हम यहाँ से धनिया तोड़ेंगे। तो हम एक अच्छी सी जगह देख लेते हैं जहाँ से हम धनिया तोड़ना चालू करेंगे। वैसे आप पूरा खेत देख सकते हैं। यहाँ पर भी आम का पेड़ है, इधर पीपल है और इधर बाड़ी है बहुत लोगों की। तो अभी चलते हैं हम यहाँ से धनिया स्टार्ट करेंगे तोड़ना। हाँ, तो मेरी मम्मी ने धनिया तोड़ना चालू कर दिया है। इस प्रकार से धनिया तोड़ा जाता है, उसकी पत्तियाँ तोड़ी जाती है, उसे जड़ से नहीं उखाड़ा जाता वरना धनिया उगेगा नहीं और आपको घर वाले डांटेंगे।
तो ऊपर ऊपर का तोड़ो इसमें से। तो धनिया तोड़कर हम खेत से ले आए हैं। अब उसको असिए की मदद से छोटे छोटे टुकड़ों में काट डालेंगे। इसको बारीक बारीक कर लेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे क्योंकि हम इसे वैसे भी मिक्सी से पीसने वाले हैं। तो ऐसे ही हाथों से आप बारीक बारीक कर लें, आप चाकू से भी कर सकते हैं, हो जाएगा। और ऐसे थोड़ा थोड़ा लेके मिक्सी में डाल लो और फिर उसमें एक टुकड़ा अदरक का बड़ा वाला और सात से आठ कली लहसुन की और पाँच छः खड़ी मिर्च लाल वाली, उनको लेकर इसे पीस लेना है। पीस लेने के बाद कढ़ाई में तेल लेना है, उसको गर्म होने देना है। और जब वो तेल गर्म हो जाए तो उसमें जीरा डाल देना है और जीरे को बढ़िया से चटका लेना है। और उसके बाद आप इसमें हींग डाल लेना। हींग भी अच्छी रहती है। आप चाहो तो अपने हिसाब से और मसाले डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने हींग डाली है। इस dhaniya ki chatni में ज़्यादा मसालों की ज़रूरत हमें नहीं लगती है और dhaniya ki chatni के फ़ायदे भी बहुत सारे हैं। ये पेस्ट हमने इसमें तेल में डाल लिया है और इसको पकाएंगे। तो बात हो रही है dhaniya ki chatni के फ़ायदे की, तो ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा रहता है और टेस्ट भी इसका बहुत ही बढ़िया रहता है। आप एक बार बनाओगे, घर वाले बार बार मांगेंगे, आप परेशान हो जाओगे बना बना कर, इतना पसंद करेंगे इसे। तो इसको हमें इस तरीके से गाढ़ा कर लेना है, इसका पानी ख़त्म कर देना है। चलाते जाइए और चलाते जाइए, चलाते जाना है आपको। अब इसमें हम डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार नमक डालना है इसमें हमें और उसको भी मिक्स कर देना। देखिए हमारी chatni वैसे पहले से तो गाढ़ी हो चुकी है, अभी हम इसको थोड़ा और गाढ़ा करेंगे। इसको गाढ़ा करते जाना है हमें। तो ऐसे ही चलाते जाइए इसको, इसका पानी ख़त्म कर देना है हमें। वैसे हमारी chatni गाढ़ी हो चुकी है, इसी कंसिस्टेंसी पे रखना है क्योंकि इसका कच्चापन दूर हो जाना चाहिए, क्योंकि कच्चे धनिए से हमें ठंड हो सकती है। और ये खूब गाढ़ी हो चुकी है, इसका कच्चापन भी चला गया है। तो अब इसमें हमने दे दिया है तड़का, और तड़के के बाद इसका टेस्ट तो दुगना हो गया है। आप देख सकते हैं ये दिखने में भी अच्छी लग रही है और खाने में तो इसका कोई जवाब नहीं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करें।